तो आज की हमारी इस क्लास में हम वीबीए माइक्रो Programming में शीट्स के बारे में पढ़ेंगे। हमें लास्ट क्लास में हमने वर्कबुक के बारे में पढ़ा था, आज हम पढ़ेंगे शीट्स के बारे में।
हम्म,
शीट्स सबसे पहले जानिए शीट की दो आ, का जो है ना दो नाम होता है, पहला कैप्शन नेम, दूसरा प्रॉपर्टी नेम। जो सामने यहाँ दिख रहा है sheet one, sheet two, sheet three, ये हमारा कैप्शन नेम कहलाता है। और यहाँ जो आप देख पा रहे हैं ब्रैकेट से पहले sheet one, sheet two, sheet three, इसको प्रॉपर्टी नेम कहा जाता है। अगर हम यहाँ जैन यहाँ पे लिख देते हैं तो कैप्शन नेम देखिए ब्रैकेट के अंदर आप जैन हो गया, और प्रॉपर्टी नेम को अगर यहाँ पे सीट टू के जगह पे मंथ कर दें तो प्रॉपर्टी नेम हो जाएगा।
ओके।
तो प्रॉपर्टी नेम को चेंज करने के लिए वीबीए के अंदर जाना पड़ेगा, प्रॉपर्टी बार में वहां चेंज होगा, और कैप्शन नेम तो जनरली कोई भी यूजर चेंज कर सकता है। ठीक है
एक सेकंड एक सेकंड। प्रॉपर कैप्शन नेम है जो बाहर वाला है और प्रॉपर्टी नेम है जो ब्रैकेट।
जी हाँ, जो, जो सीट पे दिखता है। नहीं, प्रॉपर्टी नेम जो है वो ब्रैकेट से पहले है और कैप्शन नेम प्रॉपर्टी के अंदर, ब्रैकेट के अंदर,
अच्छा ओके। ओके, कैप्शन ब्रैकेट के अंदर, ठीक है।
ठीक है ना। कैप्शन नेम जो बाहर आपको नाम दिखता है उसको कैप्शन नेम कहा जाता है, और जो VBA Programming के अंदर प्रॉपर्टी बार में दिखता है उसको प्रॉपर्टी नेम कहते हैं।
तो हम लोग वो ठीक है, ओके। तो कैप्शन नेम हम लोग चेंज कर सकते हैं, प्रॉपर्टी भी चेंज कर सकते हैं क्या?
समझ गए? प्रॉपर्टी नेम भी चेंज कर सकते हैं, लेकिन प्रॉपर्टी नेम चेंज करने के लिए वीबीए का एक्सेस चाहिए। कैप्शन और कैप्शन नेम कोई भी इजीली चेंज कर सकता है।
ठीक है, ओके।
अब बात करते हैं कॉलिंग।
ओके।
जैसे मान लीजिए मुझे, मैं सीट थ्री पे हूँ, जैन सीट पे आना है, तो कैसे आएंगे? तो अगर मैं प्रॉपर्टी नेम के अकॉर्डिंग चलूं तो मैं लिखूंगा सीट वन डॉट सेलेक्ट। ठीक है। अगर हम कैप्शन नेम के अकॉर्डिंग चलेंगे तो लिखेंगे शीट्स जैन डॉट सेलेक्ट। अगर हम सीक्वेंस नंबर के अकॉर्डिंग चले तो sheets position number one dot select.
हम्म
तीन तरीके हैं सीट की कॉलिंग मेथड की।
हम्म।
पहला प्रॉपर्टी नेम के अकॉर्डिंग चल रहे हैं, दूसरा कैप्शन नेम के अकॉर्डिंग, तीसरा सीक्वेंस नंबर के अकॉर्डिंग। हम यहाँ पे वन इसलिए डाला क्योंकि जनवरी जो है पहले पोजीशन पे है, ठीक है ना।
और और अगर उसको और उसको अगर अगर उसको जैन को मूव करके बीच में डाल दिया तो हाँ।
प्रॉपर्टी का सीट नेम सीट वन है तो उससे मतलब नहीं। हाँ, इसको मूव कर दे, हाँ, तो अभी दूसरे पोजीशन पे हो गया तो मुझे यहाँ पे टू डालना पड़ेगा।
ओके ओके ओके, ठीक है।
अब तीनों में से कब यूज करते हैं? देखिए, जब आपका सीट का नाम फिक्स है, जैसे कि समरी, रिपोर्ट, सीट का नाम फिक्स है, पर सीट फिक्स नहीं है।
हम्म।
जैसे जैन हुआ, मान लीजिए यहाँ पे data सीट थ्री को हमने रिनेम कर दिया data में, ठीक है।
हम्म हम्म।
अभी क्या है कि प्रॉपर्टी नेम कब चलेंगे, जैसे कि सीट हमारा फिक्स है, कि अभी जैन हो गया, अगले महीने फैब हो जाएगा हमारा, क्या?
हम्म।
तो उसी सीट को हम बार बार क्या कर रहे हैं, रिनेम कर रहे हैं। जब रिनेम कर रहे हैं उस केस में हम प्रॉपर्टी नेम के अकॉर्डिंग अपनी सारी कोडिंग लिखेंगे,
बराबर। बराबर।
ठीक है। क्यों? क्योंकि हम सिर्फ कैप्शन का नेम चेंज कर रहे हैं ना, प्रॉपर्टी का नेम तो चेंज नहीं हो रहा है। क्योंकि अगर हमने प्रॉपर्टी नेम के अकॉर्डिंग चला तो हर महीने कोड चेंज करना पड़ेगा मुझे,
बराबर। हम्म हम्म हम्म
ऐसे चेंज नहीं करना पड़ेगा। लेकिन कई बार क्या होता है कि नेम हमारा सीट कॉमन नहीं होता, नेम कॉमन होता है। जैसे मान लीजिए कि अगर हमने data शीट को देख लेते हैं, देखिए data शीट, data शीट का प्रॉपर्टी नेम शीट थ्री है और हम शीट थ्री से सारा कोडिंग लिखे, कल के रेट में किसी ने शीट को कर दिया डिलीट, ठीक है, और फिर एक नया शीट ऐड किया, उसका नाम दे दिया data.
हम्म। हम्म। हम्म।
तो यहाँ पे प्रॉपर्टी नेम वर्क नहीं करेगा। जैसे ही सीट डिलीट होगा, नया शीट ऐड होगा, उसकी प्रॉपर्टी नेम कुछ और होगी।
हम्म।
लेकिन हमारा सीट का कैप्शन फिक्स है, मतलब नाम फिक्स है data, तो हम यहाँ data के अकॉर्डिंग चलेंगे।
बराबर। हम्म।
तो आपका अगर सीट फिक्स, फिक्स नहीं है, अब ध्यान रखिएगा, समझिए सही से, अगर आपका सीट फिक्स है, नाम फिक्स नहीं है, तो क्या करेंगे, प्रॉपर्टी नेम।
हम्म।
आपका नाम फिक्स है बट सीट फिक्स नहीं है, तो क्या करेंगे, कैप्शन नेम।
कैप्शन।
समझ गए? तो प्रॉपर्टी नेम लिखिए और डायरेक्ट डॉट लगा दीजिए।
हाँ।
कैप्शन नेम को आपको इस मेथड से लिखना पड़ेगा, शीट से ब्रैकेट में लिखना पड़ेगा। अब तीसरा आता है पोजीशन।
बराबर।
जब आपको ना कैप्शन पता है ना प्रॉपर्टी पता है, तो हम सीक्वेंस से लेके चलेंगे। जैसे कि एक फोल्डर में मैं मान लीजिए बीस फाइलें हैं, हर फाइल की data लेके आना है, तो हम क्या करेंगे, सारे सीट के अंदर सारे फाइलों को ओपन करेंगे, उसके अंदर जो फाइल्स के नेम है, जो सीट्स के, जो सीट्स है, शीट्स में जो काउंट लेंगे, हाँ, इसके अंदर पाँच सीट है, फिर एक दो तीन चार पाँच ऐसे उठा लेंगे।
हम्म। हम्म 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 हम्म।
समझे कि नहीं सर?
तो उसको अपने को पता नहीं रहेगा ना, एक में पाँच है एक में सात है, तो वो काउंट कैसे वो?
वो काउंट, सीट काउंट्स पता लगा लेगा, फॉर्मूला होता है शीट डॉट काउंट्स, उससे पता चल जाएगा।
अच्छा, उसके हिसाब से, ओके ओके ठीक है।
तो सीट की कॉलिंग मेथड समझ में आ गए। और तीसरा जो होता है वो होता है एक्टिव सीट।
हम्म।
अब एक्टिव सीट बताने की जरूरत है
नहीं।
तो जो एक्टिव है, जो साम, जो सामने विजुअल है, दैट कॉल एक्टिव शीट। तो चार तरीके से कॉल की जाती है। जैसे मैं बताया था कि वर्कबुक में भी था ना, वर्कबुक नहीं और एक्टिव वर्कबुक था, तो सीट में टोटल चार है।
हम्म। बराबर।
अब चलिए शीट पे होने वाले कामों के बारे में जानते हैं। जैसे नई शीट ऐड करनी है तो शीट्स डॉट ऐड, तो ये क्या करेगा, एक नई शीट है, इस प्लस पे क्लिक कर देगा,
ठीक है, ऐड करो।
बराबर।
फिर आता है कि मुझे उस सीट को रिनेम करना है, मान लीजिए समरी के नाम से, तो यहाँ पे लिखेंगे active sheet dot name equal to summary.
<clears throat> तो
तो हम एक्टिव शीट डॉट नेम क्यों दिए? एक्टिव शीट क्यों दिए?
क्योंकि वही अभी जनरेट हुई है ना।
क्योंकि जो हाँ, जो शीट जनरेट हुई है वही है।
<clears throat> क्योंकि वो <clears throat>
लेकिन अगर मान लीजिए कि जो शीट जनरेट हुई है, मुझे पता है कि समरी शीट का ही नेम लेना है, मुझे शीट लेना है, तो हम सीट डायरेक्ट क्या करेंगे, जैसे वर्कबुक बताया था हमने आपको, sheets dot add dot name
हम्म। hmm, sheets dot add dot name
equal to summary. अब यहाँ पे जब सीट ऐड होती है, जब सीट ऐड होती है तो कहाँ ऐड होती है? जो सीट एक्टिव है ना उससे पहले। मुझे अपने हिसाब से सीट ऐड करनी है, मुझे फरवरी से पहले ऐड करना है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे शीट्स डॉट ऐड और स्पेस दीजिएगा तो आ जाएगा बिफोर आफ्टर।
हम्म।
तो बिफोर मतलब सीट से, सीट से अलग ऐड करना है। अब यहाँ ऐसा नहीं कि मैं फैब लिख दूं, नहीं, ये चीज एक्सेप्ट नहीं करेगी।
हम्म।
सीट का जो नाम देना है इन चारों मेथड के अकॉर्डिंग देना है। जैसे कि मुझे फरवरी शीट नाम है तो हम तो ये दूसरा वाला लेंगे लाइन कि शीट्स और यहाँ पे फैब, तो फरवरी शीट से पहले कर देंगे।
हम्म, दूसरा वाला नाम, हाँ।
अब मुझे मान लीजिए सबसे लास्ट में ऐड करना है तो क्या करेंगे, शीट्स डॉट ऐड और यहाँ पे एक कॉमा देंगे तो क्या होगा, बिफोर स्किप होके आफ्टर पे चला आएगा, आफ्टर बोल्ड हो गया ना।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
अब यहाँ पे शीट्स और मैंने यहाँ पे थ्री दे दिया काउंट, मतलब कि तीन शीट के बाद। अब यहाँ पे क्वेश्चन आया कि जरूरी थोड़ी कि तीन ही शीट होगा, तीस भी हो सकता है।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो इस थ्री को लिया हमने, यहाँ पे किया sheets dot count, sheets dot count,
हम्म। मतलब जितने भी रहेंगे उसमें, हाँ।
समझे? जी हाँ बिल्कुल क्लियर है, कोई डाउट इसमें?
नहीं, दे, देख, एक डाउट नहीं है, बट एक क्वेरी है। ये ऊपर जो हमने डाला शीट्स डॉट ऐड और आपने बोला कि मेरे को फेब के बाद चाहिए, ठीक है, तो इसके साथ साथ हम लोग नाम नहीं डाल सकते क्या, जैसे ऊपर डाला है नाम अलग से डालना पड़ेगा इसके बाद?
जी। नहीं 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 नहीं, अ, नाम आपको अलग से डालना पड़ेगा फिर जब आप काउंट देंगे अलग से।
ओके ओके, वही वही पूछना था। हम्म,
ओके, तो सीट ऐड करना, सीट इसी में आप एक करेंगे यहाँ पे तो आपको काउंट भी आएगा कि भाई मुझे यहाँ पे पांच सीट चाहिए, तो देखिए पांच सीट ऐड कर देगा।
हम्म, हम्म, ओके,
ठीक है, फाइव सीट ऐड कर देगा।
हाँ,
क्लियर है?
यस।
कोई दिक्कत तो नहीं इसमें?
नहीं।
चलिए, आगे बढ़ते हैं इसमें। अब सीट ऐड हमने कर लिया।
ओके।
अब सीट ऐड करने के बाद हम सीट को रिनेम करना चाहते हैं। क्या करना चाहते हैं? रिनेम।
नहीं
सीट को हम रिनेम करना चाहते हैं। तो कैसे करें, चलिए अभी हम दिखाते हैं आपको। तो यहाँ पे हम करेंगे शीट्स, रिनेम तो हो गया। अब हम बात करते हैं सीट को मूव करना। शीट्स और शीट्स के अंदर हम यहाँ पे डालेंगे जो भी शीट है। अब अभी हम प्रॉपर्टी नेम में चलते हैं, ठीक है, कि सीट वन डॉट मूव, ये क्या करेगा, एक नई फाइल में मूव कर देगा।
हम्म।
क्या करेगा, एक नई फाइल में।
नहीं सर।
हाँ, लेकिन मैं मूव यहाँ पे किया कि मुझे चाहिए कि मैं फरवरी के बाद मूव हूँ या सीट टू के बाद मूव, तो यहाँ पे शीट्स और यहाँ पे जो भी शीट का नाम है या जो भी मेथड है, ऊपर जो मेथड बताया उसी मेथड को फॉलो करेंगे।
हम्म।
किसी पर्टिकुलर फाइल में मूव करना है, जैसे मुझे अगर बुक टू के सीट फोर में करना है, अगर बुक टू खुला हुआ है तो यहाँ पे लिखेंगे हम वर्क बुक और यहाँ पे डालेंगे वर्क बुक्स डॉट में book one dot X L S X, जो भी पाथ दीजिए, और यहाँ पे डॉट शीट, ठीक है।
हम्म। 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 हम्म।
और सेम कॉपी, कॉपी में भी सेम होगा कि शीट को कॉपी करना चाहते हैं तो सेम यहाँ पे डालेंगे कॉपी, क्या डालेंगे, कॉपी।
कॉपी। तो ये मूव में कि पूरा शीट इधर से उधर चले जाएगा क्या?
हाँ, कट पेस्ट होता है, अगर आप कॉपी तो कॉपी पेस्ट होता है,
हाँ। अच्छा।
समझे।
हम्म।
तो यहाँ पे हमने शीट डॉट कॉपी कर दिया, ये शीट कॉपी और पेस्ट करना हमने सीख, कॉपी और मूव करना हमने सीख लिया। अब बात करते हैं शीट को डिलीट करना। जैसे शीट वन को ही डिलीट करना है, शीट वन डॉट डिलीट। अब सिर्फ डिलीट डालेंगे तो दिक्कत होगा, तो जैसे ही आप डिलीट डालेंगे, शीट को डिलीट करेंगे, तो डिलीट करते ही आपसे पॉपअप आएगा, तो आपका माइक्रो रुक जाएगा। इस शीट वन के नीचे की जो कोडिंग्स है वो चलना बंद हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जब तक कि मैं डिलीट पे क्लिक नहीं करूंगा तब तक आगे नहीं बढ़ेगा। तो शीट वन डिलीट अगर डालते हैं तो उससे पहले आपको डालना होगा application dot display alert equal to false, ठीक है।
हम्म। हम्म।
अब यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। सीट डिलीट हमने कर लिया, सीट इंसर्ट कर लिया, सीट रिनेम कर लिया, सीट मूव कर लिया, सीट कॉपी कर लिया। अब सीट हाइड अनहाइड, तो सीट वन डॉट हमने यहाँ पे लिखा विजुअल, विजुअल में इक्वल करेंगे सीट हिडन। तो सीट हिडन ये नॉर्मल हिडन होगी कि कोई भी राइट क्लिक करके अनहाइड कर सकता है, ठीक है।
बराबर। हम्म।
अब इसी में लिखते हैं sheet one dot visual equal to very hidden. अगर हमने वेरी हिडन किया तो क्या होगा कि इसको अनहाइड करने के लिए वीबीए का कोड रन करना पड़ेगा कि sheet one dot visual equal to sheet visual, या फिर सीट की प्रॉपर्टी में जाना होगा और यहां से उसकी विजिबिलिटी को चेंज करना होगा,
ओके।
ठीक है।
हम्म। हाँ।
अब बात करते हैं सीट की प्रॉपर्टी प्रोटेक्ट करना। तो sheet one dot protect, protect करने के बाद इसमें हम अपना पासवर्ड डाल सकते हैं, ठीक है। पासवर्ड नंबर तो डायरेक्ट डाल दीजिए और टेक्स्ट होगा तो
हम्म। हम्म।
इन्वर्टेड कॉमा देना पड़ेगा।
हम्म, बराबर।
तो सीट वन डॉट अनप्रोटेक्ट, ये आपका पासवर्ड अनप्रोटेक्ट कर देगा। तो सीट पे हम जनरली इतना ही काम करते हैं। हम सीट पे आ, सीट पे को ऐड करते हैं, रिनेम करते हैं, मूव करते हैं, कॉपी करते हैं, डिलीट करते हैं, हाइड अनहाइड करते हैं, प्रोटेक्ट अनप्रोटेक्ट करते हैं। इसके अलावा तो सीट के साथ कुछ नहीं करते,
नहीं।
क्योंकि बाकी चीजें तो रेंज के अंदर होती है ना, रेंज में होती है ना, सीट पे तो इतना ही काम होता है,
हाँ, हाँ, बराबर। हाँ।
ठीक है। तो चलिए इसकी जो है आप लोग प्रैक्टिस शुरू कर दीजिए।
हाँ।
कल की क्लास में हम बात करेंगे सीट से रिलेटेड एक प्रोजेक्ट, और इस बार जो प्रोजेक्ट है वो आपको करना है, क्योंकि एक प्रोजेक्ट मैं करूंगा तो एक प्रोजेक्ट आपको करना है।
ओके। हम्म।